बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome back to my YouTube channel. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मैं हूँ माहनूर रेहान और आप देख रहे हैं Mahnoor's food corner YouTube channel. तो आज मैं आप लोगों को बनाना सिखाऊंगी DoodhkiSawaiyan। इन सवैयों को बनाने के लिए जो हमें चीज़ें चाहिए वो हैं 1 litre full cream milk, half cup चीनी, थोड़ी सी किशमिश, थोड़े से बादाम और बादामों का पाउडर, इलायची, बारीक कटी हुई खजूरें, कोकोनट पाउडर और ये हमने लिया है एक पैकेट सवैयों का। आप किसी भी ब्रांड की ले सकते हैं। अब इनको मैं छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ लूँगी। ये आप देख सकते हैं कि इन्हें मैंने छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ लिया है। इसको हम मीडियम फ्लेम पे कुक करेंगे। सबसे पहले इसमें मैं दूध ऐड करूँगी। ये आप देख सकते हैं कि मैंने दूध ऐड कर दिया है। दूध ऐड करने के बाद इसमें मैं 2 इलायचियाँ डालूँगी। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो हमारे चैनल को Subscribe करें, bell icon पर प्रेस करें। इलायचियाँ डालने के बाद इसमें मैं चीनी ऐड कर दूँगी और चीनी ऐड करने के बाद इसमें मैं चम्मच हिलाऊँगी कि जो चीनी है वो दूध में सही तरह से डिज़ोल्व हो जाए। और ये मैंने चम्मच हिला लिया है। और थोड़ा सा बॉयल आने के बाद इसमें मैं sawaiyan ऐड कर दूँगी। चम्मच की हेल्प से हम sawaiyan इसमें ऐड कर देंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने ऐड कर दी हैं। और उसके बाद इसमें मैं थोड़ा सा चम्मच हिला लूँगी। ये आप देख सकते हैं मैंने चम्मच हिला दिया है और ये हमारा दूध सही तरह से बॉयल हो गया है। इसके बाद हम इसे थोड़ा सा और पका लेंगे कि जो हमारा दूध है वो थोड़ा सा और ड्राई हो जाए। ये आप देख सकते हैं। इसको थोड़ा सा हिलाते रहिएगा कि ये नीचे ना लगे। देखिए अब इसमें थोड़ा सा और मैं चम्मच हिलाऊंगी और ये हमारी जो sawaiyan हैं वो रेडी हो चुकी हैं। Sawaiyan रेडी होने के बाद इस पे हम गार्निशिंग कर देंगे। ये देखिए हमने गार्निशिंग के लिए जो चीज़ें रखी हैं अब हम उनको गार्निश कर देंगे। सबसे पहले मैं इसमें कोकोनट पाउडर ऐड कर रही हूँ एज अ गार्निशिंग। जो चीज़ आपको जितनी पसंद है उतनी क्वांटिटी में ऐड कर सकते हैं आप। फिर मैं गार्निशिंग के लिए इसमें किशमिश ऐड कर रही हूँ। ये देख सकते हैं आप। जितने अच्छे तरीके से आप गार्निश करेंगे उतनी आपकी चीज़ जो है वो खूबसूरत लगेगी। ये देखिए मैं किशमिश इसमें गार्निश कर रही हूँ। जितनी आप पसंद करते हैं उतनी क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं आप, इट्स अप टू यू। उसके बाद जो हमने पाउडर्ड आलमंड्स लिए थे वो ऐड मैं कर दूँगी इसमें। ये आप देख सकते हैं।
पाउडर्ड आलमंड्स ऐड करने के बाद इसमें जो हमने साबुत आलमंड्स लिए थे उसका मैं छोटा सा फ्लावर बना रही हूँ। ये आप देख सकते हैं। आप जिस तरह भी गार्निश कर लें, ये आपकी चॉइस है। ये मैंने इसका प्यारा सा खूबसूरत सा फ्लावर बना दिया है। और इसके बाद जो हमने बारीक काटी थी खजूरें, उसको प्लेस कर दूँगी। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो हमारे चैनल को Subscribe कीजिएगा, bell icon पे प्रेस कीजिएगा। और अगर आपको ये हमारी इंस्टेंट और क्विक सी recipe पसंद आई हो तो इस पे लाइक करें, कमेंट करें और इसको शेयर करें। अगर आपके घर में सडन गेस्ट्स आ जाएं तो इसे एज अ Dessert आप ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। 15 टू 20 मिनट्स में ये रेडी हो जाता है हमारा क्विक सा Dessert। मैंने पिटेड डेट्स ली हैं और इन्हें लार्ज पीसेस में कट कर लिया है। आप चाहें तो चेंज शेप भी यूज़ कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं। Desserts जो होते हैं उसमें ज़्यादा जो गार्निशिंग की चीज़ें होती हैं वो ज़्यादा मैटर करती हैं। आप जितनी अच्छी गार्निशिंग करते हैं उतना ही आप Dessert से अट्रैक्ट होते हैं। और ये हमारी खूबसूरत सी जो Vermicelli हैं, sawaiyan हैं, वो रेडी हो चुकी हैं। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा हमारी recipe को और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर फीडबैक दीजिएगा। ये आप देख सकते हैं। अब दें मुझे इजाज़त, अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।